अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको आपके tarjama tul quran के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, उनके बारे में बताऊंगी कि कौन-कौन से शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं और इनकी जो प्रिपरेशन है वो आपने लाजमी करनी है ताकि आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का तकरीबन तकरीबन आपका सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो आपका पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाए, आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स कवर हो जाए जो कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। सो स्टूडेंट let's see, यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कुछ सवाल नंबर टू जो कि आपका मंदरजा ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। इसमें आपका जो सवाल नंबर वन है वो आपका आ गया सूरह बकरा को ये नाम क्यों दिया गया है, उस उसके अलावा कुरान मजीद की चोटी की सूरत को किस सूरत को करार दिया गया है। स्टूडेंट इनमें से कुछ क्वेश्चन आंसर मैं रीड आउट करूँगी, बाकी जो क्वेश्चन है वो साथ साथ आप देखते जाएँ। नेक्स्ट इसी तरह हमारे पास आगे सूरह बकरा की आखिरी दो आयात की फजीलत बयान करें। सूरह बकरा में माल खर्च करने की क्या तरतीब बताई गई है, आल इमरान में ऐसे के कौन मुराद है, उसके अलावा ग़ज़वा अहद कब और कहाँ पेश आया, उसके अलावा सूरत आल इमरान में किन दो गिरोहों की से खिताब है। एंड नेक्स्ट वन हमारे पास इसी तरह आ गया, इस्लाम से पहले माल गनीमत के बारे में क्या तसव्वुर था और ग़ज़वा बदर को यौम फ़ुरक़ान क्यों कहा जाता है। इसी तरह आगे हमारे पास आ गया सूरत अनफ़ाल का मरकज़ी मजमून बयान करें और सूरत अनफ़ाल में अहले मक्का के किरदार को किससे तशबीह दी गई है और सूरत तौबा के सूरत अबरा को क्यों कहते हैं और सूरत अनफ़ाल की रोशनी से में सच्चे ईमान वालों वाले कौन हैं। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आंसर आपके आगे सूरत बकरा को सूरत अल-बरा क्यों कहते हैं और उसके अलावा सूरत तौबा के को सूरत अल-बरा क्यों कहते हैं। ये आपका दोनों जो क्वेश्चन हैं ये आपके मिलते हैं, मतलब दोनों एक जैसे क्वेश्चन है। और इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास आ गया ग़ज़वा तबूक में मुनाफिकीन का क्या किरदार था, ग़ज़वा तबूक का सबब क्या था और उसके अलावा सूरत तौबा में मस्जिद की निगरानी के लिए किस चीज़ को लाजिम करार दिया गया, सूरत तौबा में शुरू में तस्मिया क्यों नहीं है। सो स्टूडेंट्स ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स थे जो मैंने रीड आउट किए वन बाय वन और ये तमाम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आपके इंपॉर्टेंट हैं। इन तमाम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स को लाजमी तैयार करिएगा, इंशाल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा और पेपर के अच्छे से तैयारी करें ताकि आपके अच्छे मार्क्स आएँ। आज मैं आपको जो आपके tarjama tul quran के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हैं उनके बारे में बताऊंगी कि tarjama tul quran में आपके कौन से इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हैं। उसके अलावा वर्ड्स मीनिंग जो आपके इंशाल्लाह बोर्ड में आ सकते हैं और क्या कहते हैं हमारे पास जो आयात हैं, जो इंपॉर्टेंट आयात हैं उनके बारे में बताऊंगी और ये आपने लाजमी याद करना है ताकि आपके पेपर के साथ साथ तैयारी होती जाए। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको tarjama tul quran मुश्किल लगता है, उनको तैयार करने में आसानी नहीं लगती, तो वो ये जो सब्जेक्ट है tarjama tul quran इसको मोस्टली स्टूडेंट मोस्टली जो है वो मतलब छोड़ते हैं या लेट कहते हैं बाद में पढ़ लेंगे या फिर कभी पढ़ लेंगे, वो इस तरह से उनको टालते जाते हैं। सो, आप बेशक बुक की जो बाकी चीज़ें हैं वो तैयार करें ना करें, लेकिन ये अगर ये क्वेश्चन आंसर्स आया तो तर्जमा आपके जो तमाम चीज़ें हैं अगर ये याद कर लें आप तो आपके एटी परसेंट मार्क्स इंशाल्लाह आपके बोर्ड में आ जाएंगे। सो let's see, यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। सबसे पहले हमारे पास सवाल नंबर तीन आ गया, मंदरजा ज़ैल सवालात के तफसीलन जवाब दें जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हैं। इनमें से कुछ long question answer read out करूंगी, बाकी सारे आपने साथ साथ देखे और इनको लाजमी याद करना है। और अगर हो सके तो कुछ क्वेश्चन अगर आपको जो क्वेश्चन नहीं याद होते अच्छे से उनको लिख के प्रैक्टिस कर लिया करें ताकि वो आपको अच्छे से याद हो जाए।
सो लेट्स सी, यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले आ गया आपका सूरत बकरा के फ़ज़ाइल और खसूसियात, उसके अलावा बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात पर रोशनी डालें। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास आ गया सूरत बकरा के फ़ज़ाइल और खसूसियात और हमारे पास नेक्स्ट आ गया सूरत इमरान का तारुफ और खसूसी खसूसियात तहरीर करें और ग़ज़वा अहद पर मुफ़स्सल नोट लिखें। नेक्स्ट वन इसी तरह हमारे पास आ गया सूरत तौबा के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात पर और सूरत जो ग़ज़वा बदर पर तफसीली मजमून लिखें और उसके अलावा सूरत अनफाल के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात पर नोट लिखें और सूरत अनफाल का तारुफ तहरीर करें। इसी तरह ग़ज़वा तबूक पे तफसीली मजमून तहरीर करें और उसके अलावा हमारे पास आ गया सूरत बकरा के तारुफ, सूरत तौबा का तारुफ और खसूसियात ये आपने बयान करनी है और सूरत तौबा के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात ये आ गया के ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स आ गए। नेक्स्ट हमारे पास आ गया अल्फाज मायनी, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, जिनमें से कुछ रीड आउट करूँगी और बाकी जो है अल्फाज मायनी ये साथ साथ देखते जाएँ। इन अल्फाज के जो मायनी हैं वो मोस्टली आपको याद करते हुए, जैसे ये रेब आ गया हमारे पास, जो कुल्लू और ये कुछ वर्ड्स जो हैं वो याद करते वक्त स्टूडेंट्स को मुश्किल आती है, तो इनका बेस्ट वे यही होता है कि आप लिख कर इनको साथ साथ प्रैक्टिस करें। और उसके अलावा आप जो हमारे आपके साथ फ्रेंड्स हों या कोई भी साथ रीड आउट कर रहा हो या बड़े किसी बड़े को, उनको साथ साथ सुनाते जाएं ताकि आपको ये अल्फाज मायने अच्छे से आ जाएं। और इन्हीं अल्फाज मायने को छोटे छोटे करके अल्फाज मायने को अगर आप क्या कहते हैं आयात के तर्जमा याद करें, मतलब आयात का जो तर्जमा है वो इन्हीं वर्ड्स को छोटे पहले छोटे छोटे अल्फाज के मायने याद करें, फिर उनसे पूरा तर्जमा जो है वो रीड आउट करने की कोशिश करें, तो आपको आयात के तर्जमा भी याद करने में मुश्किल नहीं होगी। सो स्टूडेंट्स ये आपके आगे हमारे पास अल्फाज मायने जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पर सारे दिखाए जा रहे हैं, जैसे उनजिला आ गया आपका और उसके अलावा तूता आ गया हमारे पास, इसी तरह आपका आ गया ये हमारे पास तुजिल्लू और हमारे पास बाकी जो वर्ड्स मीनिंग आ गए, ये तमाम आपने याद करने हैं ताकि आपके अल्फाज मायने का जो पोर्शन है वो भी अच्छे से कवर हो जाए। सो नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया मुंदरजा ज़ैल आयात का तर्जमा और तशरीह लिखें। आयात का तर्जमा और तशरीह टोटल हमारे पास 14 आयात हैं जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिखाई जा रही हैं। ये 14 की 14 आयात जो है ये आपने लाजमी याद करनी है और इनका आपने करना क्या है कि तर्जमा आपने टू द पॉइंट करना होता है, लेकिन जो तशरीह है तशरीह आपने उसी के अकॉर्डिंग डिफाइन करनी होती है, जो कि आप अपने अल्फाज में भी कर सकते हैं। तशरीह को रट्टा लगाने की इतनी मतलब नहीं होती, वो आप अपने अल्फाज में भी बयान कर सकते हैं। और उसके अलावा तशरीह के जो अगर आप पॉइंट्स बना कर लिखें, मतलब जिस तरह का तर्जमा उसका है, जो आयात का तर्जमा से रिलेटेड जो भी आपके बनते हैं, अगर उनको आप पॉइंट्स बना कर तशरीह में बयान कर दें, उसके हेडिंग्स दे के उसको पॉइंट्स बनाकर उसमें एक दो आयात या एक दो अहादीस का हवाला भी आप अगर लिख दें तो ये भी बेस्ट होता है और एग्जामिनर पे अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा और आपका जो तशरीह है वो बहुत अच्छी लगेगी कि इसने बहुत अच्छे से ये चीज़ याद की हुई है स्टूडेंट ने। So students best of luck for your papers. अच्छे से याद कीजिएगा, अच्छे से तैयारी कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।